Hello guys, I hope आप सब अच्छे होंगे, आप सबकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। आप सबका टुडे ACADEMY पर स्वागत है। आज गाइज हम सब एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर 7 और 8 लेकर प्रेजेंट हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 7 सॉल्व करते हैं। 7 क्या है guys? From a point on the ground the angle of a elevation of the bottom and the top of the transmission tower fixed at the top of a 20 metre high building are 45 degree and 60 degree respectively. Find the height of the tower. ठीक है गाइस, इसमें क्या कह रहा है क्वेश्चन में, आइए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम अपना डायग्राम बनाते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है गाइस कि हमारी जो है एक, एक 20 मीटर हाई बिल्डिंग है। ठीक है, तो आइए लेट करते हैं गाइस, हमारी ये बी और सी एक हमारी 20 मीटर क्या है हाई बिल्डिंग है। बिल्डिंग के ऊपर गाइस एक हमारा ट्रांसमिशन टावर है, जो कि टावर आपका है गाइस ये सी डी। सी डी क्या है गाइस, ये टावर है। ठीक है, और उसके बाद क्वेश्चन क्या कह रहा है, the ground from a point on the ground. तो ग्राउंड पर गाइस हमारा ये पॉइंट ये है, ठीक है, जिससे टावर के बॉटम से, बॉटम पॉइंट क्या है गाइस सी है और टॉप पॉइंट क्या है गाइस डी है। तो बॉटम पॉइंट सी से कितना एंगल बन रहा है गाइस, 45 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो आइए इसे देखते हैं, बॉटम पॉइंट सी से आपका टावर का 45 डिग्री का एंगल बन रहा है। और क्वेश्चन क्या कह रहा है उसके गाइस देखते हैं, टॉप पॉइंट क्या है टावर का, डी है। डी से जो उसका एलिवेशन एंगल पॉइंट ए पर बन रहा है गाइस वो, वो क्या है आपका 60 डिग्री है। ठीक है, आपका ये 60 डिग्री है। ठीक है गाइस, हमें क्वेश्चन पूछ रहा है क्या निकालना है, find the height of the tower. ठीक है, तो हमारा टावर की हाइट क्या है, डीसी है, इसे हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि आपका ये परपेंडिकुलर है और आपका ये बेस है, तो यह किस Trigonometry रेशियो में रिलेशन में आता है। ठीक है, तो आइए अपना एक ट्रिक है देखते हैं। ट्रिक है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, सोना चांदी तोले। ठीक है गाइस, तो आइए अब देखिए इसमें क्या है, पी से परपेंडिकुलर, बी से बेस होता है, एच से हाइट होती है, एस से आपका साइन होता है, सी से कॉस होता है, टी से टेन होता है। तो आइए देखते हैं गाइस, टेन में हमारा रिलेशन है परपेंडिकुलर और बेस का। ठीक है, तो आइए पहले हम क्या करते हैं, जो हमने डायग्राम बनाया इसे लेट कर लेते हैं। लेट लेट्स क्या है आपका, बीसी हमारी बिल्डिंग है, BC is building and guys DC क्या है, डीसी इज टावर। ठीक है, तो गाइज आइए अब देखते हैं हम सब क्या करेंगे, इस स्मॉल ट्रायंगल लेंगे, छोटा वाला ट्रायंगल पहले लेंगे ए बी सी। ठीक है, इन right triangle A B C, ये छोटा वाला ट्रायंगल लिया गाइस। तो इसमें देखिए गाइस टेन का रिलेशन आएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस का, तो टेन, ठीक है डे गाइस। तो आइए लिखते हैं टेन, क्या लेंगे, टेन फोर्टी फाइव लेंगे, क्योंकि इसके बॉटम से जो एंगल बन रहा है 45 बन रहा है। Tan 45 is equal to क्या होगा, perpendicular guys B C upon क्या होगा गाइस ए बी, बेस क्या है ए बी है। तो आइए गाइस टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू पुट करते हैं। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू गाइस क्या है, 1 है, 1 इक्वल टू बी सी की गाइस क्या वैल्यू है, 20 है आपकी, क्या गाइस वैल्यू है 20 अपॉन क्या ए बी हमें फाइंड करना है, ठीक है। आइए क्रॉस मल्टीप्लाई अगर करें गाइस तो क्या हो जाएगा, A B equal to 20 आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे ए बी की वैल्यू क्या आ गई गाइस, हमारी 20 आ गई। आइए इसे हम लिख लेते हैं 20 मीटर, ठीक है। तो अब गाइस हम देखते हैं क्या है, अब हम बड़ा वाला ट्रायंगल लेंगे, क्या लेंगे, ये आपका बड़ा वाला ट्रायंगल ए बी डी। आइए देखते हैं, in right triangle A B D, ठीक है गाइस। तो अब देखिए गाइस यहाँ पर भी क्या है, अब हमारा एंगल कौन सा लिया जाएगा, जो टॉप से टॉपर के टॉप से एंगल बन रहा है वो 60 डिग्री है। तो यहाँ पर भी परपेंडिकुलर और बेस का किसका रिलेशन बनेगा, टेन का बनेगा। आइए देखते हैं, tan 60 degree equal to guys हमारा परपेंडिकुलर क्या होगा, बी डी, बेस क्या होगा गाइस ए बी, ठीक है। तो आइए अब हम देखते हैं इसकी वैल्यू पुट करते हैं गाइस। टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या है guys, under root three is equal to, आइए गाइस बी डी हमें फाइंड करना है, ए बी कितना गाइस हमारा 20, क्या है 20 है, ठीक है। तो आइए इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं गाइस, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, क्या होगा B D equal to, cross multiply करेंगे guys, B D equal to twenty under root three होगा, ठीक है गाइस। तो आइए अब देखिए बी डी की वैल्यू हमें आ गई गाइस, लेकिन हमें फाइंड क्या करना, डी सी टावर की हमें हाइट फाइंड करनी है, ठीक है। तो यदि हम देखें गाइस हमने ए बी की वैल्यू फाइंड कर ली थी, ठीक है। तो अगर हमें बी डी की वैल्यू फाइंड हो गाइस, वी डी में से अगर हम वी सी को सब्ट्रैक्ट कर दें, माइनस कर दें, तो हमें डी सी की हाइट फाइंड हो जाएगी, ठीक है। तो आइए देखते हैं, सो हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी, डी सी की। डी सी इक्वल टू क्या हुआ गाइस, बी डी, ये बी डी पूरी हाइट है, और माइनस किसकी कर देंगे, बिल्डिंग की हाइट माइनस कर देंगे बी सी, ठीक है। तो आइए इसकी वैल्यू पुट करते हैं, बी डी की वैल्यू क्या है गाइस, हमने फाइंड किया ट्वेंटी अंडर रूट थ्री, माइनस बी सी की वैल्यू क्या है गाइस, अपना 20 दिया गया है, ठीक है। तो D C equal to guys क्या होगा, 20 कॉमन करेंगे स्मॉल ब्रैकेट में under root three minus one guys, ठीक है। तो ये आपकी डी सी की हाइट फाइंड हो गई, ठीक है। कितना हुआ, 20 under root three minus one metre, ठीक है गाइस। तो हम लिख सकते हैं so height of tower equal to क्या हुआ गाइस, 20 ब्रैकेट में under root three minus one metre, ये इसकी हाइट होगी गाइस। ओके, आइए गाइस क्वेश्चन नंबर 8 सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 क्या है, ये statue 1.6 metre tall stands on the top of a pedestal from a point on the ground. The angle of elevation of top of the statue is 60 degree and from the same point the angle of elevation of the top of the pedestal is 45 degree. Find the height of the pedestal. तो गाइज आप ध्यान दीजिए क्या करा कि आपका स्टैचू जो है किस पर खड़ा है, पेडिस्टाल पर स्टैंड है, ठीक है। तो आइए एक डायग्राम बनाते हैं, अपना फिगर बनाते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो पेडिस्टाल गाइज लेट करते हैं, हमारा जो बीसी है गाइज ये पेडिस्टाल है, ठीक है। और इसके ऊपर आपका स्टैचू स्टैंड है, आपका सीडी क्या है गाइज, स्टैचू है जिसकी हाइट हमें दी गई है 1.6 मीटर, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन क्या कह रहा है गाइज कि ग्रह की from a point on the ground the angle of elevation, तो ग्राउंड पर एक पॉइंट है गाइज ये हमने लेट कर लिया, ये यहाँ से the angle of elevation top of the statue, तो बेटा टाइट टॉप क्या है स्टैचू का टॉप पॉइंट डी है, यहाँ से जो आपका एलिवेशन एंगल बन रहा है गाइज वो कितना बन रहा है आपका 60 डिग्री बन रहा है, कितना बन रहा है गाइज ये आपका ये 60 डिग्री बन रहा है, ठीक है। And from the same point the angle of elevation of the top of pedestal, तो गाइज आपका ये पेडिस्टाल था बीसी, इसका टॉप पॉइंट क्या है सी है, यहाँ से जो एंगल बन रहा है गाइज वो कितना बन रहा है एलिवेशन एंगल 45 बन रहा है, तो ये गाइज ये एंगल आपका 45 डिग्री बन रहा है, ठीक है। तो क्वेश्चन कह रहा है find the height of pedestal, तो हमें गाइज बीसी पेडिस्टाल की हाइट हमें ज्ञात करनी है, ये आपका है पेडिस्टाल, ठीक है। तो आइए देखते हैं, हमने डायग्राम को लेट करना है। Let's BC is pedestal and CD is statue, ठीक है गाइस। तो आइए हम देखते हैं, सबसे पहले हम क्या लेंगे गाइस, अपना ये छोटा वाला ट्रायंगल लेंगे, क्या है ए बी सी लिखेंगे इन राइट triangle A B C, ठीक है। तो गाइस देखिए ये हमारा क्या है, पेडिस्टल की हाइट परपेंडिकुलर है और गाइस ये हमारा बेस है। तो इन दोनों का रिलेशन किस Trigonometry रेशियो में आता है, वो टेन में आता है गाइस। आइए ट्रिक के द्वारा देख लेते हैं। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। तो गाइस देखिए परपेंडिकुलर और बेस का रिलेशन किससे है, टेन से है, ठीक है। तो आइए लिखते हैं हम tan 45 degree is equal to perpendicular guys B C, base कितना गाइस ए बी, ठीक है। आएगा गाइस इसकी वैल्यू पुट करते हैं, टेन फोर्टी फाइव वैल्यू 1 होती है is equal to V C guys हमें नहीं दिया गया, फाइंड करना है। वी सी अपॉन क्या होगा गाइस, ए बी भी नहीं दिया गया, इसे भी हमें फाइंड करना है, तो इसे पुट कर लेते हैं। तो ये गाइस ए बी का साइड चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बी से 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी ही होगा, A B equal to B C. इसे गाइस हम कर लेंगे, लेट कर लेंगे क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है। तो आइए गाइस अब हम क्या लेंगे, एक बड़ा वाला ट्रायंगल लेंगे A B D, in right triangle A B D में, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, सेम गाइस क्या है, परपेंडिकुलर और बेस का रेशियो हमें देखना है, किसमें है गाइस, टेन में है, तो लेंगे टेन। कौन सा ट्रायंगल है गाइस ये, जो आपका स्टैचू के टॉप से एलिवेशन एंगल बन रहा था 60 degree. Tan 60 degree is equal to perpendicular guys B D है अपॉन बेस क्या गाइस ए बी है, ठीक है। तो गाइस अब आइए देखिए, अब हम इसकी वैल्यू पुट करते हैं। टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है गाइस, अंडर रूट थ्री होती है, ठीक है। तो इज इक्वल टू गाइस अब ध्यान दीजिए बी डी है ना आपका, ये बी डी, मैं इसके स्थान पे क्या लिख सकता हूँ, B D is equal to क्या guys, B C plus statue आपका सी डी है, तो हम लिख सकते हैं बी सी प्लस 1.6, ठीक है गाइस। तो आइए हम बी डी के रिप्लेस करते हैं, क्या लिखेंगे, B C plus 1.6 upon A B, okay. आइए नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं गाइस। अब ध्यान दीजिए गाइस, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन में हमने जो लेट किया था क्या था, वो A B equal to B C था। तो यहाँ पर हम ए बी के स्थान पे क्या लिखेंगे, बी सी को हम ट्रांसफर करेंगे। सो नेक्स्ट स्टेप में under root three equal to B C plus one point six upon B C होगा गाइस। क्यों होगा, आइए यहाँ लिख देते हैं, because B C equal to A B, ठीक है। तो आइए गाइस नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं, साइड हम चेंज, इसको क्या करेंगे, यहाँ डिवाइड है गाइस, साइड चेंज करेंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, under root three B C is equal to B C plus one point six, ठीक है। तो आइए गाइस, ये क्या है, साइड बी सी है। यदि हम बी सी को क्या करेंगे, साइड चेंज करेंगे, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, under root three B C minus B C equal to one point six होगा गाइस, ठीक है। तो गाइस देखिए इसमें हम बी सी को क्या करेंगे, कॉमन कर लेंगे। अगर हम बी सी कॉमन किए गाइस तो ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, under root three minus one equal to one point six, ठीक है। देखिए गाइस नेक्स्ट स्टेप में बी सी और bracket under root three minus one का रिलेशन मल्टीप्लाई का है, साइड चेंज करेंगे तो डिवाइड हो जाएगा। सो नेक्स्ट स्टेप में B C equal to one point six upon under root three minus one. तो गाइस देखिए बी सी की वैल्यू हमारी फाइंड हो गई, लेकिन ये क्या है गाइस, इसका डिनोमिनेटर आपका रूट में है। तो गाइस इस रूट को हमें क्या करना है, हटाना होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, रेशनलाइज करते हैं, जो कि आपने नाइन्थ क्लास में सीखा होगा। तो रेशनलाइज करने के लिए क्या करते हैं गाइस, जो आपका डिनोमिनेटर होता है उससे हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देते हैं। बट हमें एक बहुत ध्यान से देखना गाइस, जो इन इसके बीच का साइन होता है ना उसे हम चेंज करके करते हैं। किससे करेंगे, under root three minus one है गाइस, लेकिन इसे प्लस करके तब हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो आइए मल्टीप्लाई करते हैं, under root three plus one upon into under root three plus one, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं गाइस, वन पॉइंट सिक्स क्या होगा, ब्रैकेट में under root three plus one, ठीक है, अपॉन क्या हो जाएगा गाइस। तो अब ध्यान दीजिए आपका गाइस आइडेंटिटी है ए प्लस बी और ए माइनस बी बराबर क्या होता है guys, A square minus B square होता है। इसको इसमें कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट थ्री का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं, 1.6 ब्रैकेट में under root three plus one, ठीक है, upon guys under root three का होल स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर रूट से कट जाएगा और वन का स्क्वायर वन होता है, थ्री माइनस वन होगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं, 1.6 small bracket under root three plus one upon guys क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है। तो टू आया गाइस, अब टू से हम क्या करेंगे, इसे डिवाइड कर सकते हैं तो 0.8 आ जाएगा, ठीक है। तो अपना कितना आया देखते हैं, इक्वल टू 0.8 ब्रैकेट में under root three plus one, कितना आया guys, under root three plus one. किसकी वैल्यू आई आपकी बीसी की। ये हमारी जो होगी गाइस पेडिस्टाल की हाइट होगी, ठीक है। आइए इसको हम लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे यहां पर लिख लेते हैं, hence, hence height of, height of pedestal, pedestal equal to क्या हुआ गाइस, 0.8 ब्रैकेट में under root three plus one metre, ये हमारी हाइट होगी गाइस पेडिस्टाल की। ओके, आई होप आप सबको क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। थैंक्स ऑल ऑफ यू, सभी को राम राम।